Hello everyone, so today in this video we are going to do the drug interaction of the levodopa. ठीक है, levodopa के drug interactions को याद करने के लिए ना एक mnemonic मैंने बनाया है, मैप। ठीक है, एम ए तो इस तरह दिखाता हूँ, एम ए बी मैप है और एम के ऊपर टू है। ठीक है, तो इस levodopa के जो हम इंटरेक्शंस करेंगे ना, तो एम से हमारे पास मोनो अमीन ऑक्सीडेज इनहिबिटर आ जाएगा। ठीक है, फिर इसके बाद एंटी हाइपरटेंसिव आ जाएगा, फिर पी से हमारे पास जो है वो पैराडॉक्सिन आ जाएगा, विटामिन बी फाइव। ठीक है, और जो दूसरा एम है ना उससे हमारे पास आ जाएगा मेटाक्लोप्रामाइड। सबसे पहले आते हैं levodopa cross monoamine oxidase inhibitor. अब मोनोअमीन ऑक्सीडेज इनहिबिटर जो होता है ना वो रिटार्ड कर देता है, मतलब जो डोपामीन की डिग्रेडेशन है ना वो नहीं होगी ना। जब डोपामीन की डिग्रेडेशन नहीं होगी तो डोपामीन का लेवल जो होगा वो इंक्रीज़ हो जाएगा, increase the plasma concentration of dopamine. जब डोपामीन का लेवल ज़्यादा हो जाएगा ना तो हमारे पास जो हाइपरटेंसिव क्राइसिस की कंडीशन है ना वो आ जाएगी। ठीक है, तो levodopa और मोनोअमीन ऑक्सीडेज इनहिबिटर को इसलिए नहीं देते क्योंकि मोनोअमीन ऑक्सीडेज इनहिबिटर जो होता है वो डोपामीन का लेवल इंक्रीज़ करा देता है, जिसकी वजह से बंदे में हाइपरटेंसिव क्राइसिस हो जाती है। ठीक है, फिर आते हैं पैराडॉक्सिन क्रॉस levodopa. अब पैराडॉक्सिन अगर हम levodopa के साथ दे रहे हैं ना तो पैराडॉक्सिन क्या करता है कि ये हमारे जो पेरिफेरल कन्वर्जन है ना ऑफ levodopa इनटू डोपामीन वो करा देता है। ठीक है, जिसकी वजह से levodopa जो है वो डोपामीन में कन्वर्ट हो जाता है, जिसकी वजह से थेरेप्यूटिक इफेक्ट ऑफ डोपामीन जो है ना, थेरेप्यूटिक इफेक्ट ऑफ levodopa जो है वो रिड्यूस्ड हो जाता है। दोबारा बता देता हूँ कि पैराडॉक्सिन जो होता है ये पेरिफेरली levodopa को डोपामीन में कन्वर्ट कर देता है, जिसकी वजह से हमारे पास, हमें तो डोपामीन बॉडी में, मतलब नीचे बॉडी में तो नहीं चाहिए, हमें ब्रेन में चाहिए। जब नीचे बॉडी में होगा तो levodopa का तो इफेक्ट हमें मिल ही नहीं रहा, तो that's why we should not use levodopa with pyridoxine. ठीक है, फिर एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स के साथ देंगे ना, क्योंकि अब जैसे हमें पता है ना कि levodopa भी हाइपोटेंशन कॉज करता है ना, पोस्चरल हाइपोटेंशन, और एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स जो है वो और हाइपोटेंशन कॉज कराएंगे, तो कम्बिनेशन में हाइपोटेंशन जो है और भी वर्स हो जाएगी। ठीक है, फिर इसके बाद मेटाक्लोप्रामाइड के साथ अगर levodopa दे रहे हैं ना, मेटाक्लोप्रामाइड तो हमें पता है कि ये हमारे पास प्रोकाइनेटिक ड्रग है। ठीक है, ये हमारे पास ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस कर देता है। ठीक है, जाके ये डी टू रिसेप्टर के साथ बाइंड कर देता है। ठीक है, जिसकी वजह से हमारे पास जो ड्रग इंड्यूस पार्किंसोनिज्म हो जाता है, मतलब डोपामीन जो है वो अपने रिसेप्टर पे एक्ट ही नहीं कर रहा ना। ठीक है, अब अगर हम लोग levodopa इसके साथ दे रहे हैं मेटाक्लोप्रामाइड के साथ, ठीक है, तो levodopa का तो कोई काम ही नहीं होगा क्योंकि ड्रग इंड्यूस पार्किंसोनिज्म है, और ड्रग इंड्यूस पार्किंसोनिज्म में हमारे पास डोपामीन की कमी नहीं होती और ना हमें डोपा levodopa चाहिए होता है, बल्कि हमारा रिसेप्टर ब्लॉक हुआ होता है मेटाक्लोप्रामाइड या किसी और ड्रग की वजह से। ठीक है, that's it, thank you.